स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशनल न्यूज़ में। तो दोस्तों फाइनली आप लोग को Patna University सेमेस्टर वन का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का डेट क्या कर दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया था, क्योंकि आप लोगों का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था ऑनलाइन फॉर्म भरने में, चाहे वो वोकेशनल हो या रेगुलर, इन दोनों के लिए आप लोग का डेट क्या कर दिया गया है, एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं हम लोग कहाँ पे हैं, Patna University का ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे सभी का नोटिफिकेशन आप लोग को ऑन स्क्रीन दिख रहा होगा यहाँ पे, ठीक है, चाहे वह सेल्फ फाइनेंस हो या रेगुलर, इन सभी लोगों का आप लोगों का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का डेट क्या किया गया है, एक्सटेंड किया गया। तो चलिए हम लोग पहला वाला नोटिफिकेशन देख लेते हैं कि ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म का डेट कब तक एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। और साथ साथ आप लोगों को पेपर आर्टिकल में भी मैं आप लोग को बताने वाला था, ये तो पुराना वाला था, हम लोगों को पुराना वाला बिल्कुल भी नहीं देखना है, ठीक है। तो देख सकते हैं इसमें क्या स्थिति है, इसमें पुराना वाला है कि नया वाला है, उस पर क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पे भी बाईस पच्चीस आप लोग को दिख रहा है, अभी पुराना वाला है, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना होगा, तो चलिए आप लोग को मैं दिखाता हूँ पेपर आर्टिकल में क्या किया गया है। यहाँ पे एक्सटेंड किया गया है कि जितने भी छात्र एवं छात्राओं को ऑनलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने में दिक्कत हुई वे आप लोग कब से कब तक फॉर्म भर सकते हैं, उसकी पूरी डिटेल्स आप लोग को दिए गए हैं पेपर आर्टिकल में। और ऑफिशियल वेबसाइट पे आप लोग कुछ ही घंटों में आप लोग क्या कर दिया जाएगा, वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन अपलोड कर दिए जाएंगे। तो आइए हम लोग देखते हैं। और शुरुआत करने से पहले आप लोग को मैं बता दें कि अगर आप लोग इस चैनल पर नए होंगे तो चैनल को क्या कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में होगा बेल आइकन उसको ऑल पे प्रेस करें, ताकि जब भी मैं आप लोग को इस तरह वीडियो अपडेट करें तो वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले। चलिए दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर आज का पेपर आर्टिकल है आप लोग को दिया गया है। इसमें कि परीक्षा फॉर्म भरने में जितने भी छात्र एवं छात्राओं का दिक्कत हुई थी तो छात्र परीक्षा नियंत्रक से मिले तत्काल किया गया सुधार, आवेदन की तिथि भी क्या कर दी गई है, आप लोग को बढ़ाई गई है। साथ ही साथ आप लोग को यह भी बताया कि पीयू यानी कि Patna University पढ़ा कुछ और फॉर्म भरने में आ रहा था किसी और का विषय विकल्प, तो आप लोग देखिए यहाँ पे जो भी आप लोग का सी एस बी सी के तहत आप लोग का स्नातक में इस बार एडमिशन हुआ है तो उसमें दिक्कत तो आ रही थी, ठीक है। तो यहाँ पे साफ साफ देख सकते हैं स्नातक C B S C B C S E के तहत आप लोग नए कोर्स में फॉर्म भरने का भरने में आ रही थी दिक्कत, उसके लिए आप लोगों को क्या किया गया है, डेट बढ़ाया गया, चाहे वो रेगुलर हो या वोकेशनल, इन सभी के लिए। तो आप लोग देखेंगे तो दिया गया वोकेशनल कोर्स में भी परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि को क्या कर दिया गया है, बढ़ा दिया गया है। तो आप लोग को बताया जा रहा है यहाँ पे कि स्नातक वोकेशनल कोर्स फर्स्ट ईयर यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर तेईस और छब्बीस और थर्ड बाईस पच्चीस व यहाँ पे फिफ्थ इक्कीस चौबीस सेमेस्टर में भी परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि क्या कर दिया गया है, बढ़ाया गया है। परीक्षा फॉर्म भरने भरने बिना विलंब शुल्क के साथ चौबीस से आप लोग कब तक कर सकते हैं, सत्ताईस नवंबर तक फॉर्म भर सकते हैं। वही विलंब शुल्क के साथ आप लोग कब से कब तक फॉर्म भर सकते हैं, तो आप लोगों को यहाँ पे अट्ठाईस से तीस नवंबर तक आप लोग क्या कर सकते हैं, विलंब शुल्क के साथ आप लोग जमा करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं पीजी थर्ड सेमेस्टर छब्बीस तक भरा जाएगा। आप लोगों को पीजी और यूजी दोनों के लिए आप लोगों को फॉर्म भरने का डेट एक्सटेंड किया गया है, ठीक है। तो चलिए I hope आपके लिए अब क्या हो गया, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट और जानकारी भी अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में होगा बेल आइकन उसको ऑल पे प्रेस करें, ताकि जब भी मैं आप लोग इस तरह का वीडियो अपडेट करें तो वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। तो फाइनली आप लोगों का यूजी रेगुलर और वोकेशनल इन सभी लोगों का डेट कब से कब तक बढ़ा दिया गया है, तो आप लोग को 27 नवंबर तक without late fine online examination form भर सकते हैं।